चोले रिशेची आमादेर पोरेर पार्ट और थात पार्ट बी निये जारमोदे 60 कोस्षेन थाकवे 41 थेके 60 आमी एक्टी रिद्धिष्टो सेट धोरे कोरलां कोस्षेन ए अंसार नाउ मिलते पारे ताइ दूटो विडियोई आपना दे देख्टे हवे निजे दे शामोस्त कोस्षेन ए अंसार मिलते देख्ट थाकून विडियो गुली एबां कोनो राकमेर प्रस्म थाकले अवश्य कोमेंट करे जाना बेन चलून शुडू करा जाक नेक्स्ट पार्ट 41 to 70 फास्ट कोस्षेन टार्शियारी भिली आर कॉम्प्लीटेड बाई यहाने 17 दे आछे 19 दे आछे 21 दे आछे आर 23 दे आछे आमरा जानी टार्शियारी भिली हए थार्ड वीके तो एटा 21st डे हवे नेक्स्ट कोस्षेन साप्रेशन ओफ लैक्टेशन में ओकर फॉलोइंग दे यूज ऑफ आल एक्सेप्ट ऑक्सिडोसीन आछे इस्ट्रोजेन आछे ब्रोमोक्रिप्टीन आछे आर्गर डेरिवेटिवा छे एखाने ओप्शन ए ओक्सि Serum-Bita-ACG level when titer is falling, Transvaginal Sonography showing empty uterine cavity, combination of Serum-Bita-ACG and Transvaginal Sonography and next, Careful history taking and examination in majority, so here the option C is correct, जहने, combination of Serum-ACG and Transvaginal Sonography both are performed, नेक्स्ट कोस्टेन, डिक्रींस्ट इन फिटल हार्ट रेट दिूरिंग लेबर आर कॉल्ड, ओप्शन अचे एक्सेलारेशन, बेसलाइन रेट, डी अक्सेलारेशन और वैरियेबलिटी तो एखने डी अक्सेलारेशन बाँ ओप्शन बी इस कारेक्ट ओलिगो हाईड्रम्नियस में इंडिकेट फीच एनोमली हिन्दा न्यूमोर्ण इखहाने ओप्शन आचे, обнаружign是不是 of the gastrointestinal tract, cardiac abnormality, neurological abnormality and urinary tract abnormality It is the option D, urinary tract abnormality कारौन आम्रा जानी ओलिगो हाईड्रम्निय अअचेट लाइग अबुस्तान, amniotic लाइग डाइख्एशन बौला हुएधा के आर अम्नियोटिक फ्लुइट शिस्टी हाई फीटालेर यूरीन थेके सो यूरीन जोदी कॉम हाई शेखेत्रे अलिगोहाइडरम नियास हाई जेटा यूरीनारी ट्रेक्ट अबनोर्मालिटी बाक और किड्नी प्रोब्लमें जोन होए थाके तो एकाने यूरीनारी ट्रेक्ट अबनोर्मालिटी एंसर होए आफ्टर एक्जामिनेशन दे सार्वीक्स ओफ ओफ ओमें इस फाइप सेंटीमेटर डालेटेर एंड फिप्टी परसंट इफेज इस नर्स नोस देट शी इस इन दा कली एकाने आचे सेज अगेंड सेज्च ट्रांजिशनल फेज लांटेन फेज ऑफ सेज अगेंड फ而फ सेज़ एक्टि एक्टी फेज एक्टि एंसर कारण एकाने जेहे तो 5 सेंटिबीटर डालेटेशन होए गाछाँ अम्रा जानी 3 थेके 4 पर जोन्तो लाटेन फेस थाके जोखने टी 4 सेंटिमीटर ओधिक्रम कोरे जात अखन श्रे एक्टिफ फेस दे चोले जाए शो एट इस दा एक्टिफ फेस एक्सपोस्यन होचे ऑक्सजिनेरेड ब्लाट एंटर्स दा फिटाल सार्कुलेशन फॉम अम्बिलिकल बेन वाया एट अम्रा सबाई जानी एट डाक्टास बेनो सास हबे एचाराव ओप्षण ओरे छे इंट्रहेपाटिक बेन डाक्टास आर्टरियोसास और इंट्रहेपाटिक बेन एखाने ओप्षण ए कारेक्ट हबे चाइल्डर खेतरे जेहतु डिजीस टी होए थाके तई एटी कोरियान डिलेटेड तई एखाने ओप्षण बी कोरियान अभॉषे कारेक्ट रैंसर हबे युटरास तो correct answer होबे किन्तु एटी जेहेतु प्रिंसीबाली याड डिजीज बोले छे टा क्रुशियाली जानते जे छे ताई शेकेत्रे कोडियान होबे Option B is the correct answer Next question According to the Eugen Blever, the fundamental symptoms of schizophrenia are एखाने option आचे ambivalence, autism, affective disturbances and association disturbances एखाने युगेंड ब्लिवारे मते fundamental symptoms होचे 4A और थाथ ambivalence, autism, affects disturbances and association disturbances So option A is correct बाकी option को लार बोल लामना Next, 50 number Which of the following is the most prominent characteristics of borderline personality disorder आपाने जाने borderline personality disorder हे Personal relationship and instability थागे एखाने option आचे suspiciousness, magical thinking, unlawful behavior and instability in personal relationship So instability in personal relationship is the answer Next question Pathological repetition by imitation of the behavior of another person is termed as एखाने option आचे Ecolalia, Ecopraxia, Encopresis and Enuresis तो एखाने Ecopraxia होबे correct answer Ecolalia जेदी आमादे repetition of कोणो word होतो बावारवाल फ्रेंज होतो शेखेत्रे Ecolalia होतो and enuresis तो ओटा nocturnal bed waiting के enuresis बला हो थागे Next question According to Eric Sana, young adult must accomplish the task associated with the stage known as एखाने आचे चाट्टे option initiative versus guilt, intimacy versus isolation, industry versus inferiority and generativity versus stagnation So, जोदी आमादेर बोलतो older adult शेखेत्रे initiative versus guilt होतो किन्तु जेखेत्रे आचे young adult ताई जोर्न एटी होबे intimacy versus isolation और थाथ option B is the correct answer A male client is admitted to the substance abuse unit for alcohol detoxification which of the following medication is nurse most likely to administer to reduce the symptoms of alcohol withdrawal Alcohol withdrawal patient के आमादेरा Mainly दिये था कि Benjodrigapens एकाने option आचे नेलोगजेन, magnesium sulfate, haloperidol and chlorodrigapoxide एकाने option D और थाथ chlorodrigapoxide is the correct answer अनेक्षमाई अनेके भापते पारे येटी haloperidol होते पारे किन्तु haloperidol आमना तोखोन देई जोखोन कोनो patient बा कोनो alcoholic patient alcoholic symptoms निये बा alcoholic dependency एबंग तार restless behavior था कि तोखोन आमना तके haloperidol दिये था कि किन्तु जेहेतु येटी detoxification center एस से बंग alcohol withdrawal treatment करा दे ताई एक खेत्रे chlorodrigapoxide is the answer next question an infant intestine is sterile at birth therefore an infant lack the bacteria necessary for synthesis of चाट्टे अप्षरा छे biliruvine, vitamin K, bile salt are intrinsic factors एकाने vitamin K, option C is the correct answer कारोण आमरा जानी newborn infant बाहामा दे बारते शंगे-शंगे vitamin K injection दिये देया होई जाते intestine तार growth ठीक्टाक भवे होई एटी प्रोथम बीन synthesis से help करे vitamin K next question which neurotransmitter has been implicated in the development of Alzheimer disease आमरा शकोले जानी Alzheimer disease है जोननो responsible acetylcholine so option A is the correct answer एच राउं शिलो dopamine, serotonin, epinephrine तो आमरा जानी dopamine disbalance है जोननो Parkinson disease है और serotonin disbalance है जोननो आमा तेल depression होई ताके एखाने option A correct answer arts is aware that dementia unlike delirium is characterized by एखाने चाट्टे option आचे slurred speech, insidious onset, clouding of consciousness and sensory perceptual change sorry, sensory perceptual change so एखाने option B is the correct answer that is insidious onset कारोण dementia खेत्रे insidious onset थाक ले हो delirium में खेत्रे insidious onset थाके ना ताहिके त्रे insidious onset थाके correct answer होई next question A client with obsessive compulsive disorder is hospitalized in an inpatient unit which nursing response is most therapeutic एखाने option आचे clients एखाने obsessive behavior थाके होई accept कोटता होई ना होई challenge कोटता होई ना होई prevent कोटता होई और reject कोटता होई एक जोन क्लाइन जोपा OCD निये भोटती होचे होस्पीटल है तो ताहर शेई obsessive behavior गलो क्या prevent कोटता होई जाते शेई obsessive behavior गलो completely, repeatedly ना कोटते बारे शेई जोननों एखाने option C और तद preventing the client's obsessive compulsive behavior is the correct answer next question flaccid paralysis, fever, sore throat are manifestation of आमरा शकोलेई जानी flaccid paralysis by acute flaccid paralysis अबोशोई 75 mg by mouth at bedtime the nurse should tell the client that this medication may be habit forming and will be discontinuous as soon as possible this medication has no serious adverse effect this medication may initially cause tiredness which should become less bothersome over time and the client should avoid eating such foods as aged cheeses, yogurt, chicken, livers while taking the medication so एखाने option C और थात cheese, yogurt, chicken, livers एशब खावा stop कुरता होए कारोण इमी प्रामीन खेले cheese reaction बस serotonin reaction होए थाके next question the therapeutic approach in the care of an autistic child includes the following except कुंटी प्रोज़न होए ना शेती होलो एखाने option C और थात प्रोवाइज इन diversionary activities when acting out provide an atmosphere of acceptance provide safety measures rearrange the environment to activate the child एखाने option C और थात provide safety measures is the correct answer कारोण autistic children दे जननो कुनुलोख मेर कुनो safety measures से दरकार पोरे ना तादेर खेत्रे नीजे देर environment टाके rearrange atmosphere एक्सेप्टेंस एक्सेप्टेंस एट्मोस्प्यार राखा डाखा डाइबर्शनारी एक्टिवीरीज गुलोखे एक्टिंग आउट करा बताग देर के एंगेज करा एई काज गुली इंपोर्टेंट हाए safety measures बाकोनो precaution निया कोनो safety measures नियावा एई शब गुली दरकार पोरे ना एर पर चुले आसी आमरा next question next question next question आचे the best recommended BMI for adult is option आचे 15-19 19-25 25-30 31-35 option B is the correct answer 19-25 18.9 24.9 next question which of the following is a genosis or genotic disease एखने option आचे chicken-गुणिया malaria ravis AIDS एखने option C और था ravis is the correct answer then under female who delivered in government hospital in rural area is paid कोतो डगा दिया होई तके 18-0 option 14-0 option 1000 option C 12 correct answer components of school health services includes health appraisal immunization healthy school environment and all of this option D all of this is the correct answer school health program component health appraisal students school environment healthy immunization देवा एटी सब गुल all of this is the right answer community health centers covers the population of पार्षेज अचे death of fetus from 20 weeks to 28 weeks death of fetus from 28 weeks to first 24 hours of birth abortion plus still birth option D still birth plus death of newborn within the first seven days of life एटी correct tensor then the next question in India the most common cause of IMR is acute respiratory infection congenital anomaly low birth weight and diarrhea option C low birth weight correct tensor so एटुने चिलो मादेर part 2 1 part 2 part question answer discussion next part 2 70 hundred question analyze analyze another second video you can has two come to do the I